Dear student, we have to discuss about eco-intelligent education for the sustainable future life. हम बात करें इको इंटेलिजेंट Education. मैं थोड़ा सा रिवाइज करना चाहूँगा और मैं एग्जांपल देना चाहूँगा अफ्रीका की, जहाँ पे हमने बात की थी डिस्क्रिमिनेशन की। मैं उसी डिस्क्रिमिनेशंस को आगे जाके इको इंटेलिजेंट के साथ लिंक करने की कोशिश करूँगा। देखिए, हमने कहा कि अफ्रीका के कुछ ममालिक हैं जहाँ पर डिस्क्रिमिनेशन है जेंडर, रेस और एथनिसिटी की वजह से। इसके ऊपर हमने गुफ्तगू भी की और उसके बाद हमने कहा कि एमडीजीज जब बात चल रही थी मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स की, तो उसके अंदर बहुत सी एफर्ट्स ये की गई कि किसी तरीके से ये जो डिस्क्रिमिनेशन है इसको ख़त्म किया जा सके। अब ये किस हद तक ख़त्म हुआ या किस हद तक ख़त्म नहीं हुआ, इसके ऊपर तो हमारा डाटा हमें सपोर्ट करेगा और हम उसको देखकर बता सकते हैं कि किस हद तक डिस्क्रिमिनेशन ख़त्म करने में कामयाब हुए या नहीं हुए। लेकिन दूसरी तरफ ये सारा लिंक है Education के साथ, और फिर ये लिंक है क्वालिटी Education के साथ, और फिर क्वालिटी Education के अंदर जब हम बात करते हैं तो फिर हम इको इंटेलिजेंट की बात करते हैं। अब देखिए, हमारे पास जब अल्लाह सुब्हाना ताला ने इनइक्वलिटी डिस्ट्रीब्यूशन की हुई है रिसोर्सेज के हवाले से भी और हर लिहाज से भी, तो हम इसको उस अंदाजे से डिस्कस करना चाहिए, अवेयरनेस देना चाहिए कि ये जो हमारा प्लेनेट है ये भी लिमिटेड है, हमारे जो रिसोर्सेज हैं वो भी लिमिटेड हैं और डिस्ट्रीब्यूटेड हैं, और इन डिस्ट्रीब्यूटेड के अंदर इनइक्वलिटी है। देखें, कोई मुल्क ऐसा है, मैं अब हम उसको एग्जांपल देंगे ताकि आपको जब इकोसिस्टम समझ आ जाएगा तो फिर आपको अंडरस्टैंड करने में आसानी हो जाएगी। हमारे पास पूरी दुनिया के प्लानट की बात करें तो कुछ ममालिक ऐसे हैं जिन पर, जिनके पास आयल के बहुत रिसोर्सेज हैं।
कुछ ममालिक ऐसे हैं जिनके पास गैस के ज़खायर बहुत हैं, कुछ ममालिक हैं जिनके पास गोल्ड है, कुछ ममालिक हैं जहाँ पे सी रिसोर्सेज हैं। अब यहाँ पे ये बात समझने की ज़रूरत है कि हमारा जो क्रिएटर है अल्लाह सुब्हाना ताला जो है, उसने कोई इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन नहीं की हुई। यानी ऐसा नहीं है कि पाकिस्तान को इतना आयल चाहिए, इतना पाकिस्तान को आयल दे दिया, इतनी गैस चाहिए उतनी गैस उसको दे दी, इतना हमें अदर रिसोर्सेज चाहिए, गोल्ड चाहिए उतना सा गोल्ड दे दिया, इतना यूके को चाहिए, इतना यूएसए को चाहिए। इसका मतलब है जो अल्लाह सुब्हाना ताला की डिस्ट्रीब्यूशन है वो इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन नहीं है। अगर ये बात हमें अंडरस्टैंड हो जाती है, हम ये बात बच्चे को समझाने में कामयाब हो जाते हैं, तो इसका मतलब ये हुआ कि ना तो इस प्लेनेट के अंदर जो अदर रिसोर्सेज हैं, उसके बाद जेंडर है, रेस है, एथनिसिटी है, अगर आप कहें कि इसकी इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन में चली जाएगी तो नहीं है। अगर हम ये छोटा सा पॉइंट समझ आ जाए, जिसको हम कह रहे हैं इको इंटेलिजेंट Education, अगर हम बच्चे को ये समझाने में कामयाब हो जाएं कि हमारे जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं वो भी इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन नहीं है पूरी अर्थ के ऊपर, लेकिन ये इंटरकनेक्टेड है। अब देखिए हमने पूरी दुनिया को कनेक्ट कर दिया मुख्तलिफ अंदाज में, हमने अपने रिसोर्सेज को शेयर कर लिया। कि मैं उसके एक एग्जांपल दूंगा आपको कि कहीं से हम आयल ले रहे हैं और उसके बदले वो मुल्क के पास कॉटन नहीं है, हम कॉटन दे रहे हैं। अब देखें ये इंटर कनेक्शन है। इसका मतलब है कि हर एक प्लेनेट के ऊपर बसने वाला मुल्क जो है वो दूसरे मुल्क के साथ डिपेंडेंट है। अगर ये हमें पूरा सिस्टम अंडरस्टैंड कर लें और बच्चे को ये समझाने के कामयाब हो जाएं, तो आप देखें कि आपकी डिस्क्रिमिनेशन भी ख़त्म हो जाएगी।
आपकी जो हम बात करते हैं सस्टेनेबल फ्यूचर की, सस्टेनेबिलिटी की, वो भी आपके सामने आ जाएगी। आपको एक अवेयरनेस मिलेगी और अवेयरनेस मिलने के बाद आप ये समझने में कामयाब हो जाएंगे कि मुझे डिस्क्रिमिनेशन नहीं करनी। ये भी अंडरस्टैंड करने के में कामयाब हो जाएंगे कि ये जिसने ये क्रिएशन बनाई है, अल्लाह सुब्हानहू तआला जो हमारा क्रिएटर है, जिसने इसको बनाया है, उसने भी इसके अंदर जो है ना इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन नहीं की। अगर ये हमें बात समझ आ जाए, जिसको हम कह सकते हैं इको इंटेलिजेंट एजुकेशन अगर बच्चों को दी जाए, तो इस अवेयरनेस से हमारे जितने भी जो गोल्स हैं, बहुत से गोल्स जो हैं जो बेस्ड ऑन the discrimination है, वो ऑटोमेटिकली ख़त्म हो जाए।